नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का संघर्ष ias के यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस video में बात करेंगे कि हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है, एक video हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, उसी को आगे नेक्स्ट video देख रहे हैं, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए। इसमें पहले video में हमने 25 क्वेश्चन देखा था और उससे आगे इसमें इस video में देखेंगे उसके आगे कितने क्वेश्चन हैं, वो सब देखेंगे कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन जितने हैं ये आपके एग्जाम से रिलेटेड है या तो प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन में पूछे हुए हैं, वही सब क्वेश्चन हम इस पर बात कर रहे हैं कि जैसे UPSC हो गया, UPPCS हो गया, MPPCS हो गया, बिहार पीसीएस हो गया, अन्य जो पीसीएस एग्जाम करवाते हैं स्टेट, उन सबसे रिलेटेड जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं प्रारंभिक परीक्षाओं में, वही सब क्वेश्चन इस पर हम देखेंगे। देखिए चलिए <clears throat> आपका टाइम न नष्ट करते हुए हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें देखिए, हड़प्पा संस्कृति के निम्नलिखित स्थलों में से कौन सा कौन सिंध में अवस्थित है? हड़प्पा संस्कृति का कौन सा ऐसा स्थल है जो सिंध में हड़प अवस्थित है? पहला ऑप्शन इसका है हड़प्पा, ठीक है। दूसरा ऑप्शन इसका है मोहनजोदाड़ो, तीसरा ऑप्शन इसका है चन्हुदड़ो और चौथा ऑप्शन है सुरकोटदा। तो नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर निर्दिष्ट कीजिए, ठीक है। तो उत्तर सही चुनने के लिए कह रहा है, पहला ऑप्शन है इसमें एक एवं दो और बी ऑप्शन है इसका दो एवं तीन। यूपी UPPCS जीआईसी 2010 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। और सी ऑप्शन है इसका दो तीन एवं चार और डी ऑप्शन है एक दो तीन चार। तो देखिए पहला ऑप्शन इसमें हड़प्पा, हड़प्पा जो है ये तो नहीं है, हड़प्पा ये मोहन जो पंजाब में, कहाँ पे? पंजाब प्रांत में, पंजाब में ये स्थित है, ठीक है, ये पंजाब में स्थित है। बट ये मोहनजोदाड़ो ये सिंध में है, कहाँ पे है? सिंध में, ठीक है, ये सिंध में है स्थित। और चन्हुदड़ो ये भी सिंध में है, ठीक। और सुरकोटदा ये कहाँ पे है? आपके गुजरात में। बाकी इनके डिटेल जानना है तो आप हमारे video देख सकते हैं, इंडस सिविलाइजेशन से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण स्थल है इन सब सारे के बारे में डिटेल में क्या क्या पाए गए हैं। तो इसका ऑप्शन एग्जैक्ट ऑप्शन है दो और तीन, बी ऑप्शन सही होगा। कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा? बी और बी ऑप्शन दो और तीन, ये ये वाला, ठीक। नेक्स्ट video देख रहे हैं। नेक्स्ट में हम देख रहे हैं कि चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था कौन सा है इसका आ, पहला ऑप्शन है जे एच मैके ने चन्हुदड़ो के उत्खनन का निर्देशन किया था। कौन किया था? तो पहले ऑप्शन इसका देखिए जे के जे एच मैके ने। और इसके बाद फिर आपका दूसरा ऑप्शन कौन है? सर जॉन मार्शल ने। दूसरा ऑप्शन कौन है? सर जॉन मार्शल ने। तीसरा ऑप्शन है I M I E M Wheeler ने। और चौथा ऑप्शन डी ऑप्शन है सर आर एल स्टेन ने, ठीक है। इसका चन्हुदड़ो के कौन से एग्जैक्ट आंसर हो सकते हैं? इसके एग्जैक्ट आंसर है आपको बता दे रहा हूँ, ये ए ऑप्शन है, जे एच मैके ने, जे एच मैके ने किया था, ठीक है। ये चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो कहाँ पड़ता है आपका? ये पड़ता है आपके सिंध प्रांत में, ठीक है। 1931 में ये इसकी खोज की गई है, ठीक है। चलिए आगे, इसके बाद इस चन्हूदड़ो के कई सारे लोग इसके बार बार उत्खनन करवाए हैं। पहले जो उत्खनन कराए थे जे एच मैके ने कराया था, चन्हूदड़ो को उत्खनन का निर्देशन किया था, ठीक है। निर्देशन मतलब उत्खनन कराने का जो निर्देश करता है, जो एज ए डायरेक्ट करता है कि ये चीज़ें ऐसे खोदना चाहिए, यहाँ से ये चीज़ें, वो सब सारे के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट <clears throat> हम क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, सिंधु घाटी सभ्यता कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? पहला देखिए ऑप्शन है इसमें, ए ऑप्शन है कालीबंगा, बी ऑप्शन है हड़प्पा, सी ऑप्शन है लोथल और डी ऑप्शन है आलमगीरपुर। तो इसका एग्जैक्ट सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान अब पाकिस्तान में है? तो इसका कौन सा स्थान पाकिस्तान में? हड़प्पा है। कालीबंगा कहाँ है? ये तो आपके यहाँ पे है राजस्थान में, है ना, काले रंग की चूड़ियाँ। लोथल कहाँ है? ये आपके गुजरात में है। आलमगीरपुर कहाँ है? ये पश्चिमी, कहाँ पे है? पश्चिमी यूपी, ठीक है। और इसका एग्जैक्ट आंसर होगा ये हड़प्पा, ठीक। रंगपुर जहाँ हड़प्पा की सम, समकालीन सभ्यता थी, तो ये इसका फर्स्ट ऑप्शन है पंजाब में, और <clears throat> सेकंड ऑप्शन है पूर्वी उत्तर प्रदेश में, और सी ऑप्शन है सौराष्ट्र में, और डी ऑप्शन है राजस्थान में। तो इसका एग्जैक्ट रंगपुर कहाँ पे है? ये सौराष्ट्र में है, ठीक है। एग्जैक्ट आंसर क्या है इसका? सौराष्ट्र, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दधेरी एक परवर्ती हड़प्पी हड़प्पी पुरास्थल है। तो पहला ऑप्शन है इसका जम्मू, और दूसरा ऑप्शन है बी ऑप्शन जो इसका है पंजाब, और सी ऑप्शन है हरियाणा, और डी ऑप्शन है इसका उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या क्या होगा? दधेरी एक पर्वतीय हड़प्पा स्थल है, तो कहाँ पे है ये पर्वतीय स्थल? पंजाब प्रांत के लुधियाना जिले में। कहाँ पे है? पंजाब प्रांत के लुधियाना जिले में, ठीक है। लुधियाना जिले के गोविंदगढ़ के पास स्थित है, ठीक है, दधेरी। यहाँ से चित्रित धूसर मृदभांड के काल से चित्रित धूसर मृदभांड प्राप्त हुए हैं, ठीक है, उससे संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत स्थान भारत में स्थित है? पहला ऑप्शन है हड़प्पा, दूसरा ऑप्शन है मोहनजोदड़ो, तीसरा ऑप्शन है लोथल, और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कौन कोई नहीं। तो एग्जैक्ट पता है आपको, हड़प्पा जो है आपके पंजाब में पड़ता है, वो पाकिस्तान वाले पंजाब में, मोहनजोदड़ो सिंध में पड़ता है, लोथल जो है गुजरात में पड़ता है। तो एग्जैक्ट भारत में कौन सा स्थान, इसका एग्जैक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका ऑप्शन होगा एग्जैक्ट सी, वन मिनट, ठीक है, सी ऑप्शन होगा, ठीक है। चलिए हाँ, नेक्स्ट हम क्वेश्चन बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, वह हड़प्पी नगर जिसका प्रतिनिधि, जिसका प्रतिनिधित्व लोथल, लोथल का पुरातत्व स्थल करता है, किस नदी पर स्थित है? पहला ऑप्शन देख लीजिए इसका, पहला ऑप्शन इसका है Narmada, A option, B option है माही, सी ऑप्शन है भोगवा और डी ऑप्शन कौन सा है? भीमा है। हमने बताया था कि जो लोथल है ये भोगवा नदी पे है। आप इसका डिटेल देखना हो तो आप video देख सकते हैं इंडस सिविलाइजेशन से रिलेटेड, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाकर हिस्ट्री के, एशियंट हिस्ट्री में, ठीक है। ये गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में पड़ता है, भोगवा नदी के किनारे स्थित है। ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ पे ये लोथल एक बंदरगाह टाइप का है, क्योंकि ये कहाँ यहाँ पे बहुत बड़ा एक तालाब टाइप का या स्नानागार टाइप का मिला है, जहाँ से माना जाता है कि यहाँ से आ, क्या कर किया जाता था कि जो व्यापार होते थे और भोगवा नदी के किनारे के आसपास से एक हड़प्पा ये बंदरगाह या गोदीवाड़ा, किस बहुत सारे इतिहासकारों विद्वानों द्वारा गोदीवाड़ा कहा गया। कुछ लोगों ने कहा कि अब बड़ा सा तालाब होगा, स्नानागार होगा, सार्वजनिक होगा, ऐसा है, लेकिन किताबों में तो एक गोदीवाड़ा दिया गया। तो एग्जैक्ट ऑप्शन इसका सी है, भोगवा नदी के किनारे। हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल स्थित है, कहाँ पे है एग्जैक्ट? इसका पहला ऑप्शन है गुजरात में, बी ऑप्शन पंजाब में, सी ऑप्शन राजस्थान में, डी ऑप्शन सिंध में है। तो लोथल कहाँ पे स्थित है? लोथल आपके स्थित है गुजरात में, ठीक है। कहाँ स्थित है? गुजरात में। और नेक्स्ट हम देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर है। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर है। पहला ऑप्शन इसमें है हड़प्पा, बी ऑप्शन है कालीबंगा और सी ऑप्शन है लोथल और मोहनजोदड़ो डी ऑप्शन है, ठीक है। तो इसका हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था तो कौन सा था? आप इसका आंसर लगा सकते हैं सी ऑप्शन। कौन सा? C option. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा का बंदरगाह है? तो आपको मैं बताया, पहला ऑप्शन है सिकंदरिया, बी ऑप्शन है लोथल, सी ऑप्शन है महास्थानगढ़, डी ऑप्शन है नागपट्टनम। इसका एग्जैक्ट ऑप्शन है, आंसर है बी ऑप्शन, लोथल एक बंदरगाह था, ठीक है। बहुत सारे विद्वानों द्वारा बंदरगाह माना जाता है, ठीक। नेक्स्ट ऑप्शन है इसका, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है? पहला है कालीबंगा और बी है रोपड़ और सी है पाटलिपुत्र और डी है लोथल। तो कालीबंगन, रोपड़ और लोथल तो ये तीनों हैं, पाटलिपुत्र नहीं है। इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है? सी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन पुरास्थल है। पहला ऑप्शन है आलमगीरपुर, बी ऑप्शन है कालीबंगा, सी ऑप्शन है लोथल, डी ऑप्शन है राखीगढ़ी। तो <clears throat> भारत का सबसे बड़ा हड़प्पा हड़प्पन पुरास्थल कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा कौन सा है भैया? ये है डी ऑप्शन। कौन सा? डी, राखीगढ़ी। इसमें से सबसे बड़ा है, ठीक है। आलमगीर, कालीबंगा, लोथल में से राखीगढ़ी सबसे बड़ा है, ठीक है।
और नेक्स्ट ऑप्शन हम देखते, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिन नदियों के तट पर बसी थी वे वे थे। तो पहला है सिंधु, बी ऑप्शन सेकंड है चेनाब, तीन है झेलम और फोर है गंगा। तो नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो पहले जो ऑप्शन है इसमें एक और दो है, ए वाला, बी है एक दो तीन और सी है दो तीन चार और डी है कौन सा है सभी। तो इसमें देखिए कौन कौन किसके किसके, सिंधु सिंधु नदी के किनारे, चेनाब के, झेलम के और फोर गंगा, गंगा के पास तो नहीं है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बी, बी एक दो तीन, ठीक है, एक दो तीन एग्जैक्ट ऑप्शन इसका सही होगा, आंसर जो सही होगा ये बी। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे, तो पहला है आत्मा और ब्रह्म में, बी है कर्मकांड में और सी है यज्ञ प्रणाली में, डी है मातृशक्ति में। तो आपको बताया सिंधु घाटी के लोग वहाँ पे लिपि न पढ़े जाने के कारण से तो हमें नहीं पता, हमें नहीं पता चलता, विद्वानों द्वारा नहीं पता चलता है कि, कि वहाँ के लोग किस भगवान को मानते थे, कि वो किस लोगों पर विश्वास करते थे, किसकी पूजा करते थे, किसकी आराधना करते थे। बट यह है कि ये मान के चलिए आप डी ऑप्शन में जो है, डी ऑप्शन में आप इसका वहाँ पे मात्र देवी की मूर्ति बहुत ज़्यादा मिलता है, तो इसलिए इसका एग्जैक्ट आंसर है डी, मातृ शक्ति में, ठीक है। तो मातृ शक्ति, मातृत्व ऐसा माना जाता है कि मातृत्व जो माता होती थी या महिलाएं होती थी या देवी होती थी, उनका ज़्यादा वर्चस्व था। इस तरह से बहुत सारी मातृ शक्ति की मूर्तियाँ मिली हैं, मातृ देवी की मूर्तियाँ मिली हैं। इस हिसाब से माना जा सकता है सिंधु घाटी लोग कहीं ना कहीं महिलाओं में काफ़ी ज़्यादा उनका वर्चस्व होगा, बढ़ावा होगा। इस तरह से देवियों की जो देव मातृ देवी होती हैं और या तो मिट्टी से बनी हुई मूर्तियाँ बहुत सारी प्राप्त हुई, इस हिसाब से डी ऑप्शन इसका एग्जैक्ट आंसर सही होगा। कौन सा होगा? डी, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे, पहला ऑप्शन है पशुपति के, बी ऑप्शन है इंद्र और वरुण की, और सी ऑप्शन है ब्रह्मा की, डी ऑप्शन है विष्णु की। तो सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे किसका? पशुपति की, ये ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, <clears throat> मोहनजोदाड़ो हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे। ए ऑप्शन है लॉर्ड मैकाले, बी ऑप्शन है sir John Marshall, C option है क्लाइव, डी ऑप्शन है कर्नल टाड। तो इसका एग्जैक्ट जो आंसर होगा कि कौन सा सही है, इसका सर जॉन मार्शल। कौन सा? सर जॉन मार्शल, ठीक है, मोहनजोदाड़ो हड़प्पा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता, कौन सा है? सिंधु घाटी सभ्यता की खोज खोज निकालने में जिन दो भारतीयों का नाम जुड़ा है वे हैं। देखिए पहला ऑप्शन है इसमें राखलदास बनर्जी और तथा दयाराम साहनी, बी ऑप्शन है जॉन मार्शल तथा ईश्वरी प्रसाद, डी सी ऑप्शन है आशीर्वादी लाल श्रीवास्तव और तथा रंगनाथ राव, डी ऑप्शन है माधव स्वरूप वत्स तथा बी वी राव। इसका एग्जैक्ट ऑप्शन सही जो है वो कौन सा है? ये है राखलदास बनर्जी और साहनी, ये ऑप्शन सही है। ठीक है, छत्तीसगढ़ पीसीएस प्री में पूछा हुआ है, है ना। सिंधु घाटी सभ्यता के को खोज निकालने में ये ये दोनों लोगों का मुख्य भूमिका थी और सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में किया गया था। ठीक है, 1921 और 22 में ये खोजी गई थी दोनों, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? पहला हड़प्पा दयाराम साहनी, और B Lothal S R S R Rao, और C Surkotada J P Joshi, D Dholi Dholavira B K Thapar. तो इसके एग्जैक्ट आंसर जो होगा ये डी है। कौन है? डी है। डी का पहला तो हड़प्पा दयाराम साहनी सही है, लोथल एस राव ठीक है, ठीक है, और नेक्स्ट है इसका सुरकोटदा, इसका एग्जैक्ट आंसर जो गलत है ये सही नहीं, बी के थापड़। बी के थापड़ नहीं होके आर एस बिष्ट थे। धोलावीरा का कौन थे? आर एस बिष्ट। क्या नाम है? आर एस बिष्ट, इनका नाम है आर एस बिष्ट। ठीक है, यहाँ पे होना चाहिए था आर एस, यहाँ पे आर एस बिष्ट, इस तरह से होना चाहिए था। ठीक है, ये थे। ठीक, एग्जैक्ट आंसर होगा इसका जो गलत है डी। धोलावीरा कहाँ पड़ता है? ये आपके गुजरात में। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को नहीं समझ पाया था। पहला ऑप्शन इसके कौन से है? देखिए, ए कनिंघम, बी ऑप्शन है सर जॉन मार्शल, और डी सी ऑप्शन है मार्टिमर व्हीलर, और डी ऑप्शन है जार एफ टेल्स। इसका एग्जैक्ट आंसर जो है हड़प्पा उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्व जो इसके महत्व को समझ नहीं पाया था, ई ऑप्शन कनिंघम ने, कनिंघम साहब ने नहीं समझ पाए थे, ये कनिंघम महोदय ने इसको नहीं समझ पाए थे, तो यहाँ पे टीले है क्या है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? पहला ऑप्शन है आर डी बनर्जी, पहला ऑप्शन कौन सा है? आर डी बनर्जी, और बी ऑप्शन है के एन दीक्षित, सी ऑप्शन है A M M S Vats, D option है वी ए स्मिथ। इसका एग्जैक्ट आंसर जो सही है ये इसका एग्जैक्ट आंसर है डी, बी ए स्मिथ नहीं है, बाकी सारे लोग हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? पहला ऑप्शन है हड़प्पा, बी ऑप्शन है कालीबंगा, सी ऑप्शन है लोथल, डी ऑप्शन है मोहनजोदाड़ो। तो इसका एग्जैक्ट जो आंसर सही है इसका मोहनजोदाड़ो है। कौन सा है? मोहनजोदाड़ो, ये ऑप्शन सही है, ठीक है, मोहनजोदाड़ो डी। मोहनजोदाड़ो निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? पहला ऑप्शन है भारत के गुजरात में, बी ऑप्शन है भारत के पंजाब राज्य में, सी ऑप्शन है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में, डी आपका ऑप्शन है अफगानिस्तान में। एग्जैक्ट जो स्थित है फोर्टी नाइन वाला, ये फोर्टी सेवन वाला क्वेश्चन, ये है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। हमने बात किया था पहले भी, बता दिया था, ये ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया था, ठीक है। सी ऑप्शन पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। भारत में निम्नलिखित में के आने का सही कालानुक्रम बताइए क्या है? कालानुक्रम क्या है? सोने के सिक्के पहला ऑप्शन है, दो है आहत मुद्रा चांदी के सिक्के, तीन है लोहे का हल और फोर है नगर संस्कृति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए, ठीक है। तो आपको पता है सही उत्तर का चयन कीजिए, तो इसमें अब देखिए पहला जो ऑप्शन दिया है तीन चार एक दो और बी ऑप्शन तीन चार दो एक और सी ऑप्शन फोर थ्री वन टू और डी ऑप्शन है फोर थ्री टू वन। तो इसका देखिए पहले सबसे पहले क्या नगर संस्कृति आई थी, फिर लोहे का हल मिला था ना, फिर लोहे का हल मिला था, फिर आपका आहत मुद्रा चांदी के सिक्के मिले थे, फिर सोने के सिक्के मिले थे। इसका एग्जैक्ट आंसर कौन सा होगा? ये डी ऑप्शन होगा। कौन सा होगा? डी, चार तीन दो एक, ये वाला, ठीक है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट हम देखते हैं, सर्वप्रथम मानव ने निम्न धातु का उपयोग किया, तो कौन सा? पहला सोना, दूसरा क्या है चांदी, सी है तांबा और डी है लोहा। सबसे पहले कौन सा? ताम्रपाषाणकालीन स्थिति, डी सी ऑप्शन तांबा का, ठीक है। हाथी दांत का पैमाना हड़प्पी संदर्भ में मिला है। पहला ऑप्शन है कालीबंगा, बी है लोथल और सी है धोलावीरा और डी है बनवाली। तो इस एग्जैक्ट ऑप्शन इसके आंसर कौन से होंगे? ये है लोथल, यहाँ पे हाथी दांत के पैमाने मिले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं। हड़प्पाई स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? पहला देखिए तांबा, बी है स्वर्ण, सी है चांदी और डी है लोहा। तो लोहा की जानकारी नहीं थी उनको, ठीक है, डी ऑप्शन एग्जैक्ट है। लोहा की जानकारी वैदिक संस्कृत से स्टार्ट होता है, वो भी उत्तर वैदिक काल में, ठीक है। हम उत्तर वैदिक काल के video बनाए हुए हैं तो वहाँ पे आप देख सकते हैं सारी बातें, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? तो पहला ऑप्शन इसके है आलमगीरपुर और बी ऑप्शन है कौन सा लोथल और सी ऑप्शन है मोहनजोदाड़ो और डी ऑप्शन है बनवाली। तो इसमें देखिए घग्गर उसकी सहायक नदियों घाटी में स्थित है। निम्नलिखित में कौन सा स्थल है जो घग्गर उसके सहायक नदी घाटियों में स्थित है? इसका एग्जैक्ट आंसर है डी, बनवाली। कौन सा? बनवाली, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कथनों में से कथनों पर विचार कीजिए, नीचे दिए गए कूट के सही उत्तर चुनिए। पहला है आपका मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल। हाँ, मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, रोपड़, कालीबंगा, ठीक है। दो ऑप्शन है, हड़प्पा के लोगों को ने सड़कों नालियों के जाल के साथ नियोजित शहरों का विकास किया, ठीक है। तीन ऑप्शन है इसका, हड़प्पा के लोगों को धातुओं का उपयोग का पता नहीं था, बिल्कुल गलत है, बल्कि वो सोने और हीर चांदी और प्लस ये तांबे के यूज़ करते थे, ठीक है, कांसा के यूज़ करते थे, इन सब के यूज़ करते थे। तो इसके जो एग्जैक्ट कूट में दिया है एक एवं दो सही है, एक एवं तीन, तीन तो निकाल दीजिए, ये ऑप्शन सही है एग्जैक्ट। कौन सा ऑप्शन है? तीन निकाल दिए तो ये भी गलत हो गया। कौन कौन से गलत हो गए? तीन निकाले तो ये गलत, ये गलत, इसको काटिए, इसको काटिए, इसको काट दीजिए तीन में, तो एग्जैक्ट आंसर ये। इस तरह के आप एलिमिनेट करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ओके, धन्यवाद। आगे चलते हैं। मोहनजोदाड़ो तथा हड़प्पा नगर अब विलुप्त हो गए हैं, एक कथन ये दिया है और कारण आर है वह खुदाई के दौरान प्रकट हुए थे। उपर्युक्त में से निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? उपर्युक्त उपर्युक्त के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक सही है? तो पहला ऑप्शन है इसमें देखिए ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही स्पष्ट आर सही है, स्पष्टीकरण ए का है, ठीक है। बी ऑप्शन है ए और आर दोनों सही है किंतु आर सही है, स्पष्टीकरण नहीं है ए का, ठीक है। सी ऑप्शन है इसका ये सही है किंतु आर गलत है, और डी है ए गलत है किंतु आर सही है। तो इसका जो एग्जैक्ट आंसर है इसका बी ऑप्शन है, मतलब कि बी ऑप्शन है कि ए और आर दोनों सही है किंतु आर ए का सही, आर सही स्पष्टीकरण नहीं है ए का। तो इसमें देखिए मोहनजोदाड़ो हड़प्पा नगर अब अब विलुप्त हो गए हैं, ऐसा नहीं है कि विलुप्त हो गए हैं, बट वहाँ पे क्या है कि वहाँ की नगरीय सभ्यताएँ ख़त्म हो गई, तो वहाँ की सड़कें जो थी, वहाँ की जो विशेषताएँ थी वो ख़त्म हो गई थी। लेकिन वहाँ पे ये मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा एक छोटा सा नगर के रूप में विकसित हो गया, बहुत सारी चीज़ें तो इस खुदाई के दौरान प्रकट हुए। हाँ बिल्कुल खुदाई के दौरान मिले थे, ये सही बात है। तो इस हिसाब से इसकी व्याख्या सही से नहीं करने के कारण से बी ऑप्शन सही है, ठीक है। हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में, हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य, शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? पहला ऑप्शन है कालीबंगा, और बी ऑप्शन है धौलावीरा, सी ऑप्शन है कोटदीजी और डी ऑप्शन है आमरी। हड़प्पा संस्कृत के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? इसके एग्जैक्ट जो आंसर है, कौन सा आंसर है? ये बी ऑप्शन है, धौलावीरा से मिला। कहाँ से मिला है? धौला धौलावीरा से, ठीक है। वहाँ से आ, कई सारे शैलकृत जलकुंड मिले हैं, रिजर्वोर्स मिले हैं, ठीक है। तो वहाँ से कहाँ से मिले हैं? धौलावीरा से, एग्जैक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं।
नेक्स्ट है, धोलावीरा किस राज्य में स्थित है? पहला है गुजरात में, बी है हरियाणा में और सी है पंजाब में, डी है राजस्थान। पहले क्वेश्चन आ चुका है, UPPCS मेंस में पूछा है, इसका कौन सा एग्जाम एग्जैक्ट आंसर सही है? सही राइट आंसर है गुजरात, ठीक है, ओके गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, कौन सा हड़प्पी नगर तीन भागों में विभक्त है? पहला ऑप्शन है लोथल, बी ऑप्शन है कालीबंगा, सी ऑप्शन है धोलावीरा, डी है सुरकोटदा। तो एग्जैक्ट आंसर जो इसके हैं कि ये कौन सा हड़प्पी नगर तीन भागों में विभक्त है, तो ये धोलावीरा है। धोलावीरा का हमने बताया था, आप धोलावीरा का देखेंगे तो वहाँ पे तीन नगर होते हैं, एक उत्तर ऊपर वाला होता है, ऊपरी नगर होता है, मध्य नगर होता है, निचला नगर होता है। तो ये धोलावीरा में ये विशेषताएं पाई जाती है, बाकी में दो ही होता है, वो दुर्ग ऊपरी दुर्ग होता है, निचला दुर्ग होता है, ठीक है, निचला नगर होता है, हम जो मानव रहते हैं। अट्ठावन वाला, फिफ्टी एट वाला, एक उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। पहला ऑप्शन है आलमगीरपुर से, बी ऑप्शन है धोलावीरा से, सी ऑप्शन है कालीबंगा से और डी ऑप्शन है लोथल से। एग्जैक्ट आंसर इसका जो है आप देखेंगे तो एग्जैक्ट जो उन्नत उन्नत जल प्रबंधन व्यवस्था का जो प्रमाण मिला है वो कहाँ से मिला है, इसका ऑप्शन है धोलावीरा। कहाँ से मिला है? धोला, बी ऑप्शन से, ठीक है, कहाँ से? धोलावीरा, बी से। और नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते देखते हैं, हड़प्पन स्थल जो स्थल है सनौली के अभी हाल में उत्खननों से प्राप्त हुए हैं। इसका पहला ऑप्शन है मानव समाधान, बी ऑप्शन है पशुओं के समाधान, सी ऑप्शन है आवासीय भवन और डी ऑप्शन है अच्छा दीवार। तो हड़प्पी स्थल जो सनौली अभी प्राप्त हुई है, सनौली कहाँ पड़ता है? ये उत्तर प्रदेश बागपत जिले में पड़ता है। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश के बागपत जिले में पड़ता है। यहाँ से कुछ मानव कंकाल एक सौ पच्चीस मानव समाधान प्राप्त हुए हैं। क्या प्राप्त हुए? मानव समाधान। तो इसका ये ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्त्रों वस्त्रों के लिए कपास की खेती का आरंभ सबसे पहले किया गया था। पहला ऑप्शन है मिस्र में, बी ऑप्शन है मेसोपोटामिया में, सी ऑप्शन है मध्य अमेरिका में और डी ऑप्शन है भारत में। तो इसका एग्जैक्ट जो आंसर है, तो इसका एग्जैक्ट आंसर डी है, भारत में, ठीक है। भारत में प्राप्त हुआ वस्तु कपास का उत्पादन सर्वप्रथम भारत में प्राप्त हुआ था। कहाँ पे प्राप्त हुआ था? ये सिंधु नदी के किनारे जो मोहनजोदड़ो है वहाँ से प्राप्त हुआ था, कपास के सूत की प्राप्त हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन हम चलते हैं नेक्स्ट में, सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित था, वर्चस्वशाली नहीं था। दो सेकंड ऑप्शन है, उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाए जाते थे। क्या बनाए जाते थे? वस्त्र। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? ए ऑप्शन है केवल एक और बी ऑप्शन है केवल दो, सी ऑप्शन है एक और दो, डी ऑप्शन है न तो एक न ही दो। तो इसमें देखिए लौकिक सभ्यता थी, उसमें धार्मिक तत्व अध्ययन उपस्थित था, वर्चस्वशाली नहीं था, सही बात है। उस काल में भारत में कपास के वस्त्र बनाए जाते थे, बिल्कुल हमने देखा मोहनजोदाड़ो कई जगहों से कपास के, तो सी ऑप्शन इसके एग्जैक्ट सही होंगे। कौन से ऑप्शन? सी।
ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में कौन सा कौन से लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है या करते हैं? तो पहला है इसका जो है, उनके विशाल महल और मंदिर होते थे, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे। दो ऑप्शन सी, तीन ऑप्शन है वे, वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग करते थे। ठीक है, तो इसमें देखिए इसका कई सारे क्वेश्चन आंसर दे। मंदिर का बहुत ज़्यादा वहाँ पे कहीं मिला हुआ नहीं है, अवशेष नहीं प्राप्त हुआ इस तरह से व्यापक पैमाने पर, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। घोड़ों से वो परिचित नहीं थे, तीन ऑप्शन गलत हो गया। इसका जो एग्जैक्ट आंसर होने चाहिए तो अब देखिए केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक दो तीन और उपयुक्त कथनों में से कोई सही नहीं है, तो एक और तीन तो गलत हो गया, तो केवल बी ऑप्शन इसके सही है। कौन सा आंसर सही है? केवल बी आंसर इसके सही है। निम्नलिखित स्थानों पर से किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता के से संबंध विख्यात वृषभ मुद्रा प्राप्त हुई थी? तो पहला ऑप्शन है हड़प्पा, बी ऑप्शन है इसका मोहनजोदाड़ो, और सी ऑप्शन है लोथल, और डी ऑप्शन है इसका मोहनजोदाड़ो। तो कह रहा है कि निम्नलिखित स्थानों स्थानों पर किस एक स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता से संबंध विख्यात वृषण मुद्रा प्राप्त हुई, सबसे ज़्यादा मुद्रा कहाँ पर प्राप्त हुई? तो ये मोहनजोदाड़ो से, इसका ऑप्शन है डी ऑप्शन। ठीक है, निम्नलिखित है। बाकी इसका डिटेल जानना हो तो आप, हम सारे डिटेल बनाएंगे तो बहुत बड़ा video बन जाएगा। ठीक है, हम जल्दी जल्दी क्वेश्चन को बता रहे हैं और बाकी आप सारे इसका डिटेल जानना है तो फिर आप video देख लीजिएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किस पशु का अंकन हड़प्पा संस्कृति के मोहरों पर नहीं मिलता है? पहला ये बैल, और बी है हाथी, सी है घोड़ा और डी है भेड़। तो घोड़े का है, घोड़े का साक्ष्य नहीं प्राप्त होता है किसी भी मोहर पर। ठीक है, सी ऑप्शन। और ये नहीं कहा जा सकता घोड़े को उपयोग करते थे, वो नहीं करते थे, लेकिन घोड़े के कुछ जगह पर मिट्टियों के, मिट्टी से बने खिलौने प्राप्त हुए हैं। ठीक है, किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए? पहला ऑप्शन है इसका शेर, बी ऑप्शन है घोड़ा, और सी ऑप्शन है गाय, और डी ऑप्शन है हाथी। तो इसके एग्जैक्ट जो आंसर है ये शेर है। ठीक है, कौन सा? शेर। शेर के नहीं अवशेष प्राप्त हुए, बाकी सबके प्राप्त हुए। ठीक है, घोड़े के भी हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं। ठीक है, हाथी गाय के तो भी प्राप्त हुए। मृण मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सिंह युक्त देवता की कृति प्राप्त हुई है। पहला ऑप्शन है बनवाली, और बनवाली से, बी ऑप्शन है कालीबंगा से, सी ऑप्शन है लोथल से, और सुरकोटदा से डी ऑप्शन है। ठीक है, तो इसका एग्जैक्ट आंसर जो होगा ये है आपका बी ऑप्शन, कालीबंगा से। ठीक है, नेक्स्ट हम चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता नील नदी के तट पर पनपी? पहला है रोमन सभ्यता, बी है सिंधु घाटी सभ्यता, और सी है यूनानी सभ्यता, डी है मिस्र की सभ्यता। UPPCS मेंस में पूछा हुआ है। तो आप समझ लीजिए नील नदी कहाँ है, ये आपके अफ्रीका महाद्वीप में, तो मिस्र उस नदी के किनारे नील नदी की, तो जाहिर सी बात मिस्र सभ्यता है। एग्जैक्ट आंसर इसके कौन से? डी।
डी एग्जैक्ट आंसर है इसका, ठीक है, डी एग्जैक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है लेखन कला। लेखन कला की उचित प्रणाली विकसित करने वाली सर्वप्रथम प्राचीन सभ्यता थी। तो पहला ऑप्शन है सिंधु, और बी है मिस्र, और सी है सुमेरियन, और डी है चीन। तो इसका एग्जैक्ट आंसर है सी, सुमेरियन। कौन सा है? सुमेरियन, ठीक है। सुमेरियन जो मेसोपोटामिया एक सभ्यता होती है उसी सभ्यता को कहा जाता है। प्रथम लिपि आविष्कर्ता, आविष्कर्ता है थे ना, यहाँ पे लिपि तो पाई जाती है, लिपि ये आपके सिंधु घाटी सभ्यता में भी पाई गई है, बट उसे पढ़ा नहीं गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हड़प्पा कालीन स्थल हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ। पहला ऑप्शन है ए है धौलावीरा, बी है बनवाली, सी है कालीबंगा और डी है लोथल। तो हल का जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है, पहला ऑप्शन में देखिए इसमें हल का जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है वो बनवाली से प्राप्त हुआ है और कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। मिट्टी के बनी हुए टेराकोटा जो प्राप्त हुआ है वो इसका एग्जैक्ट आंसर जो है आपका ये है बनवाली। खेती के साक्ष्य जो प्राप्त हुआ कालीबंगा से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हड़प्पा का बृहद स्थल कौन सा है? देखिए इसका सत्तर वाले क्वेश्चन के देखिए कौन सा है इसका बृहद स्थल कौन सा है, इसके बारे में हम भारत में हड़प्पा का बृहद स्थल में जो एग्जैक्ट आंसर इसके सही होगा वो कौन सा आंसर सही होगा इसका एग्जैक्ट, ये आपका राखीगढ़ी। कौन सा? राखीगढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थल से द्विसंस्कार डबल बैरियल का प्रमाण मिलता है? द्विसंस्कार डबल बैरियर का प्रमाण किस स्थल से मिलता है? इसका देखिए पहला है कुंतासी, पहला कौन सा है? कुंतासी, और बी ऑप्शन है धोलावीरा, और सी ऑप्शन है इसके कौन से है? लोथल, और डी ऑप्शन है कालीबंगा। इसके एग्जैक्ट आंसर जो होगा, इसके एग्जैक्ट इसमें जो एग्जैक्ट आंसर होगा कि कुंतासी या धोलावीरा, लोथल या कालीबंगा। तो इसका अगर बात करें तो लोथल से क्या है कि तीन युगल समाधिकरण के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और कालीबंगा से एक युगल के। यदि हम अगर प्रमाण के आधार पर, संख्या के आधार पर मांगे तो इसके सी एग्जैक्ट आंसर होंगे, या फिर हम दोनों को माने तो फिर इसमें सी और डी दोनों होंगे प्रमाण के आधार पर। बट इसके एग्जाम के दृष्टि से देखा जाए तो इसके जो आंसर होंगे वो कौन सा होगा? ये सी, लोथल, ठीक है। निम्नलिखित में सभ्यताओं में उत्तर से दक्षिण का सही क्रम कौन सा है? पहला है माया और अजिट, एजटेक, मुस्का, इंका। बी ऑप्शन है माया, मुस्का और इंका, एजटेक। सी ऑप्शन है Aztec, Muisca, Maya, Inca. D option है एजटेक, माया, मुस्का, इंका। तो इसमें जो सबसे पहले एजटेक की सभ्यता थी मेसो अमेरिका में थी, उत्तरी भाग में थी अमेरिका में, ठीक है। एजटेक डी है, इसमें पूछ रहा है उत्तर से दक्षिण। फिर इसके बाद माया सभ्यता आती, माया El Salvador, Honduras, Nicaragua, Mexico के आसपास मध्य मेक्सिको में रहती हैं। तो बी ऑप्शन इसका माया हो जाएगी। दूसरा एजटेक बाद माया, फिर मोएस्का आती है, इसके बाद उसके नीचे मोएस्का वाले आ जाते हैं, दक्षिण जो अमेरिका के आसपास क्षेत्र में रहते हैं मोएस्का वाले आ जाते हैं। फिर उसके नीचे जो सबसे नीचे होता है वो दक्षिणी अमेरिका के और नीचे क्विटो में आसपास, वहाँ सेंटियागो के आसपास, तो वहाँ पे इंका रहता है। तो इसका डी ऑप्शन एग्जैक्ट सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन, ठीक है। तो इसके डी ऑप्शन। तो यहाँ पर ये टोटल बहत्तर क्वेश्चन, बाकी और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे हम करवा देंगे। जितने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे पूछे हुए थे हमने करवा दिए, बाकी और जो बचे रहेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे उसको भी हम करवा देंगे। और आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा video, और आप लाइक कर दिया करिए यार, शेयर किया करिए। बाकी आपको जो चाहिए आप कमेंट किया करिए, हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है। जितना जिस तरह के video चाहिए, किस तरह के आपके एग्जाम के दृष्टि से, ठीक है, जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। तो अच्छा लगा होगा तो लाइक करिएगा, ठीक है। धन्यवाद, थैंक यू सो मच, ठीक है।